सब लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। गुड मॉर्निंग टू ऑल। आज की Option Chain Analysis, मार्केट ने बहुत अच्छा एक Gap Up दिया है। जितनी भी ग्लोबल मार्केट्स थी सारी की सारी पॉजिटिव में थी। मार्केट ने भी एक अच्छा Gap Up दिया। Gap Up के बाद भी एक बुलिश रन हमें देखने को मिलता है और इस बुलिश रन की लिमिट क्या है, कहां तक ये पहुंचेगा, ये हम Option Chain से देखेंगे। क्या बड़ा रेजिस्टेंस आ रहा है, क्या नहीं। और कॉम्बो कोर्स जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, मैं बता दूं आज फिर से इस पे एक बार आपको एक बजे से लेके एक से लेके दो बजे तक दोपहर में सिर्फ एक घंटे के लिए आने वाला है ऑफर, तो मिस मत करिएगा। और ये प्राइस जो 3499 है, टू ट्रिपल नाइन से भी घटकर 2699 होने वाला है। तो ये शॉर्ट खुशखबरी सब लोगों को जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं, पूरा कोर्स डाउनलोड करना चाहते हैं, और मैं Telegram में आपको अपडेट कर दूंगा कि ये ऑफर जैसे ही आएगा मैं आपको Telegram में अपडेट कर दूंगा। तो आप चलते हैं सीधे अपने NIFTY के चार्ट पे। मार्केट ने 17,200 का लेवल, कल हमने वनडे के चार्ट पे भी जो पोस्ट मार्केट एनालिसिस में बात की थी कि 17,200 लेवल एक रेजिस्टेंस है। अभी फिलहाल 17,200 टूट चुका है। इस पे सपोर्ट कितना तगड़ा है ये देखेंगे हम Option Chain में। रही बात bank NIFTY में, तो bank NIFTY 39,000 का लेवल ब्रेक किया है। इस पे कितना अच्छा सपोर्ट है ये भी हम Option Chain में देखते हैं। तो चलते हैं पहले NIFTY के Option Chain में। 6 October की एक्सपायरी है, कमिंग वेरी सून। और अगर हम बात करें 17,200 की, क्योंकि ये अभी फिलहाल के लिए मार्केट के लिए, NIFTY के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जोन है। 17,200 का अगर हम देखें तो कोई खास डाटा ओके, अब आप खुद ही देखकर जान रहे होंगे कि यहाँ पर कॉल राइटिंग खत्म है। कॉल राइटिंग बिल्कुल खत्म हो रही। देखिए कॉल में राइटर्स ही नहीं है, सारे के सारे जितने भी राइटर्स हैं सब पुट में आ रहे हैं। तो मींस मार्केट एक बुलिश है, बुलिश मार्केट है। और ये हमें कीप ऑन अपडेट लेना पड़ेगा Option Chain में कि हो सकता है आखिर में आपको कहीं 17,300 या फिर 17,400 के आसपास आपको रेजिस्टेंस बढ़ता हुआ दिखे। और अभी फिलहाल मार्केट बुलिश है, क्लियर कट नजर आ रहा है। 17,000 बहुत अच्छा सपोर्ट है, 17,100 और भी अच्छा सपोर्ट है, 17,200 पर भी सपोर्ट है और 200 पर भी सपोर्ट है। उसके बाद ऊपर 300 पर जाके थोड़ा सा मामला कम हुआ है, लेकिन कॉल राइटर्स बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि कॉल राइटिंग में ओपन इंटरेस्ट जो है वो आपका 17,200 पर है, साथ के साथ पुट राइटर्स बहुत ज्यादा है। तो यहां पर चेंज आ सकता है अगर आपको मार्केट में दिखेगा 17,200 और 17,300, इन दो पॉइंट्स के बीच में आपको कुछ चेंज बुलिश मोमेंटम में देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे पुट राइटर्स लगातार बढ़ते रहे तो फिर मार्केट आपको बुलिश इससे भी ऊपर दिखती रहेगी। तो यहाँ आपको अलर्ट रहना है। फिलहाल के लिए मार्केट पूरी बुलिश है। NIFTY की बात करें और bank NIFTY को एक बार देख लेते हैं। मैं यहां से सेलेक्ट कर लेता हूं bank NIFTY का Option Chain, हमें देखना है 39,000 का लेवल।
सीधे चलते 39,000 पर, और 39,000 के लेवल पर अगर आप चेक करें, यह है 39,000 का लेवल जहां पर 1,20,000 अप्रॉक्स ओपन इंटरेस्ट है कॉल में और 21,000, 22,000 का चेंज इन ओआई है। साथ के साथ पुट में देखें 71,000 का पुट चेंज इन ओआई है। क्लियर कट एक बहुत अच्छा सपोर्ट नजर आ रहा है। और यहां भी देखिए कितने अच्छे अच्छे सपोर्ट हैं, 38,500 एक बहुत अच्छा सपोर्ट है और कॉल राइटर्स ऊपर के जितने भी थे सारे के सारे गायब हो चुके हैं। और कॉल राइटर अगर बड़ी तादाद में देखें तो यहाँ पे थोड़ा सा पावर है कॉल राइटर के पास, जो कि है 39,100। ये चेंज इन ओआई हमको देखना पड़ेगा, या तो एक अच्छा हमको इसमें डिफरेंस देखने को मिल जाए, क्योंकि 39,100, 39,200 पर फिलहाल के लिए कॉल राइटर्स ज्यादा हैं in comparison to put writers. तो क्या हम देखें 39,100 के लेवल के आसपास NIFTY क्या रिएक्ट कर रही है? यस, 39,100 के आसपास रेड कैंडल बन रहा है। तो वेट करें और Option Chain में देखें कि 39,100 पे हमें क्या अपडेट मिल रहे हैं, उसके हिसाब से आप आगे डिसीजन लें। हाँ, ऑब्वियस सी बात है कि NIFTY में भी हमें रेड कैंडल देखने को मिल रही होगी, बिल्कुल दिख रही है, क्योंकि ऑलरेडी एक 260 प्लस पॉइंट का Gap Up था, उसके बाद फिर से मार्केट ने ऑलमोस्ट एक 100 पॉइंट का रन और ले लिया ऊपर, तो मींस 330-40 पॉइंट्स का एक बड़ा बुलिश रन। इसके बाद कुछ आपको शॉर्ट कवरिंग जरूर देखने को मिलेगी और मार्केट आपको हो सकता है यहां भी आने के बाद आपको कुछ, क्योंकि आज एक ऑलरेडी एक बुलिश रन हो चुका है, तो मुझे लगता है कि हो सकता है मार्केट आपको कुछ साइडवेज मूवमेंट देने के बाद, या अगर हमें दो घंटे एक डेढ़ घंटे बाद हमको कोई चेंज इन ओआई हमारा कुछ बदलता हुआ दिखता है, तो हो सकता है मार्केट एक फॉल ले और उसके बाद आपको लास्ट में रिकवरी फिर से दे। इस तरीके का कुछ सिनेरियो बन सकता है डेली में। लेट्स सी, ऑप्शन को रेगुलर अपडेट लेते रहें, रिफ्रेश करके देखते रहें। और कॉम्बो कोर्स के बारे में बता दिया, 1 बजे एक्टिव हो जाइएगा। मैं Telegram में भी आपको अपडेट कर दूंगा 1 पीएम दिन में, और 1 से लेके 2 पीएम सिर्फ 1 आवर स्ट्रिक्टली ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा 2699, तो मिस मत करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thank you very much guys, मिलता हूं मैं आपको पोस्ट मार्केट एनालिसिस में। Thank you.